ब्लाइंटक लाइब्रेडी के सभी व्यूवर्स को मेरा यानि परमजीत सिंग का नमस्का और मैं आज आपके सामने लेकर आया हूँ करिज्मा एंटर्प्राइज़स डेजी प्लेयर का टेटोरियल जी हाँ एक नए चीज यह आपको बहुत ही भैतरीन लगेगा तो करिज्मा एंटर्प्राइज़स डेजी प्लेयर मैंने खरीदा जो 10,605 रुपए में और मुझे एक इसकी स्ट्रॉंग प्राकेजिंग मिली जिसमें चार्जर, बहुत बढ़िया एयरफोन, डेटा केबल, डेजी प्लेयर मिला और बहुत अच्छी प्राकेजिंग और दो लगभग 24 बटन है इसमें, तो इसमें हम देख जैसे की देखेंगे की 24 बटन्स हैं, और धीरे धीरे हम इन सब के बारे में देखेंगे, तो मैं Key Described More On करने जा रहा हूं, इसका कारण ये है कि आप हर एक बटन से परिचित हो जाएं, ये कह रहा है कि ब्रत्य की को दबाईए, तो जिससे आपको वो बटन बताएगा कि ये किस चीज के लिए यूज होता है, स्टार्ट बटन इससे हम डिफरेंट डिफरेंट सेक्शन में नैविगेट कर सकते हैं, मैंने में वाइफाई, टाइम चेंजिंग जैसे ऑप्शन से हैं, तो ये चार एरोज आपको बता ही है कि बुक को नैविगेट करने में बहुत काम आती हैं, और इन चार एरोज के बीच का बटन ओकेई, तो इससे पॉज प्ले और कोई भी चीज को कनफर्म करना हो, उसके खामाता है, इन फो बटन में आप कहीं भी अटक जाएं, आपको कुछ समझ ना है, करना क्या है, तो इन फो बटन को होल्ड कर लीजिए, तो आपको बता देगा कि ये करना क्या है, और माली जे बुक्स के पेज़स भी जानने हो, तो ये बता देगा, और प्ले बैक टाइम किसी भी आउडियो का वो भी बताता है, बैक बटन, ये दोनों बटन जो इन्फो बटन है, वो है, राइट एरो के बिलकुल साथ में, और बैक बटन, लेफ्ट बटन के बिलकुल तो ये सब चीज़ें हैं, अब देखते हैं आगे, और गो टू, गो टू डेजी में बहुत काम आता है, गो टू पेज, गो टू हेडिंग, ये सब काम आते हैं, बुक्मार्क, बुक्मार्क में आप जिसी किसी पुस्तक पर लगा सकते हैं, ये फिर एक डायल पैड दिया इसे आप फोन की तरह समझ सकते हैं 123456789 स्टार जिरो हैश इस क्रम में यह सारे बटन दिये हुए हैं और डिजिटल वान को एक और बार दबाने पर इसमें चिन आने लग जाते हैं जैसे कि फीचर फोन में होता है 2 में ABC है 3 पे DEF है जो कि आपको पता ही है और स्टार दबाने से कोई भी आइटम डिलीट भी हो जाती है जीरो दबाने से स्पेस आता है और हैश दबाने से लैंग्वेज चेंज होती है पर इसमें अभी इंग्लिश है तो मैं की डिस्क्राइबर मोड को आफ करता हूँ अब हम मैंने बटन को दबाएंगे यह बोल रहा है सेटप वाइफाय क्योंकि यह इंटरनेक्ट कनेक्ट करता है तो इसलिए सबसे पहली ऑप्शन यह आनी लाज रही है इसमें हम चला देते हैं अभी हम बैक बटन से देख लेते हैं कि हमारा वाइफाय कनेक्ट हुए यह नहीं तो यह कनेक्ट हो गया है अब हम इसमें बाक्य ओप्शन्स देख लेते हैं यह इसमें जाएंगे अब यह 22 है तो इसमें राइट और लेफ्ट एरोज के मदद से सेट कर सकते हैं इसे भी राइट एरो की मदद से सेट कर सकते हैं और जब यह सारा कुछ सेट हो जाए तो ओके बटन को दबा दीजिए तो टाइम एंड डेट सेट हो जाएगा और इसमें चीज़ बता दू मैं आपको टाइम एंड डेट जब तक सेट नहीं होगा तो वाइफाई भी कनेक् इसमें आप राइट लफ्ट की मदद से आवर्स को सेट कर सकते हैं बट मुझे इसमें जो प्रॉब्लम यह लगी कि इसमें 24 hours वाला ही टाइम है 12 hours वाला फॉर्मेट वाला टाइम नहीं है यह होता है कि आप का जो डेजी प्लेर वो अपने आप बंध हो जाएगा यह बोल रहा है कि हमें उतने मिनट भरने होंगे हम यह डिजिटल की पैट जो है उससे भर सकते हैं तो यह अगर मालीजें हमने बावन मिनट भरें तो यह बावन मिनट बाद अपने अपी शाट डाउन हो जाएगा जिसमें भाशा बदली जा सकती है और इसकी स्पीड भी घटाई बढ़ाई जा सकती है भी वाइस टॉम है अभी नॉर्मल है तो अभी इसमें दो ही आप्षन है भाशा बदलने की और स्पीड घटाने बढ़ाने की तो इसमें अब स्पीड कैसे बदले की वह थोड़ा मैं दिखा देता हूँ इसको मैं उक्रे कर देता हूं तो अभी टॉम है तो मालीजे मैंने अब मैं चेंज करता हूं से लेफ्ट एरो की से देखता हूं कौन-कौन सी आवाजें है इसमें अब ये टॉम है तो क्योंकि ये कभी-कभी हो जाता है तो इसलिए एक बार इन्वालेड की दबाएं तो मैं एक बार क्लोज हो जाता है उसे एक बार फिर से सेट करना पड़ता है अभी टॉम है तो मैं इसे करूँगा सूजन हिंदी में देख लेका नील तो मैं इसे सूजन में कर देता हूं अब हम आगला जो टिटोरियल है वह सूजन के आवास में जारी रखेंगे तो कि हमने से चेंज कर दिया है तो यह हमने कर लिया है अब मैंने बटन के सारे जो फीचर्स है वह हमने देख लिया है अब स्टार्ट बटन के बारे में देख लेते हैं इंटर्नल डिस्क यानि आंत्रिक मेमरी जो कि दो जी भी है यह एक मेमरी कार्ड जो मेरे पुरानी यह यह लोग कहते हैं कि इसमें न्यू फीचर्स डालेंगे तो आ जाएगा पर मुझे ऐसा कुछ लगा नहीं सुगम्य पुस्तकाले जो कि सुगम्य को जानते हैं चलाना वह भली भाती समझते हैं तो फिर भी हम सुगम्य में जाके दिख लेते हैं यह इसमें कैसा से वर्ट करोता है लेटेस्ट बुक्स सुगम्य में आपको पता ही है जब यह आप लॉग इन करते हैं तो ऐसी आप्शेंस आती है एक पर तो यह डाउनोड रिक्वेस्ट लेता है फिर वहाई से हम किताब लेते हैं मैं प्रेफरेंसे लिस्ट इसमें कुछ किताबों की सुची दी हुई है हाँ यह बहुत इंपोर्टेंट है माइ इन्फोर्मेशन इसमें होना तो यह चाहिए कि हम अपनी डाल दें बट अभी हम इसमें अपनी डाई डाल सकते तो उन्होंने बताया कि यह सब उस रामागरवाल जे की आईडी है तो हम उनकी आईडी से जतनी मर्ची किताबें डाउनलोड कर सकते हैं अभी हम अपनी आईडियस में नहीं भर सकते बुक शेर यह भी आपको पता ही एक लाइब्रेरी है माई इंफोर्मेशन में भी वैसे ही है उन्होंने एक आईडी जैसे कि रामागरवाल जी की दी हुई है हम उसी में सब कुछ कर सकते हैं तो लेटेस्ट बुक्स में एक पर जाके देख लेते हैं मैंने सुगम्या के बुक डाउनलोड इसलिए नहीं की क्योंकि कई बार होता है सुगम्या के जो किताबे होती है वो बहुत पड़े साइस के होती है इसलिए उससे ओनलाइन ओन दे स्पोर्ट डाउनलोड करके चलाना थड़ा मुश्किल हो जाता है यह किताब है तो इससे मैं डाउनलोड करना चाहूंगा तो मैं ओके बटन को लॉंग प्रेस करता हूं तो मैं सब्सक्राइब करता हूं तो वो डाउनलोड होना शुरू हो जाता है तो यह फाइल को हम ओपन भी कर रहे हैं तो मैंने इसे आपको डाउनलोड भी कर दिया और प्ले करके भी दिखा दिया अब हम बुक्षेर से आगे बढ़ते हैं शॉट काट लिस्ट इसमें कुछ भी सुन रहे हैं और उसे हम अपने फेवरेट लिस्ट में एड कर सकते हैं बाट ऐसा होता है कि इसमें झोल भी हम सुन रहे होते हैं व आमताति पर जो है हो फेंट लिस्ट में आढ़ी जाता है जैसे यह दिखिए मैं इसम्हें पटोविकर में है इसम्हें इसमें एक बुक्स लीघ्ल जो मेरे मेंम रिकार्ड में हैं तिर विए हम आपको दिखा देते हैं डी टीवी बुक्स यहने डेजी टेक्स्ट बुक्स जो हमने एक दो बुक्स शेर से डाउनलोड की होंगी और एक दो मेरे डिवाइस में स्टी कार्ड में इसमें बता देता है वह रिसेंट में इसमें लेटा है और वही फाइल इसमें शोग कर देता है इंटरनल दिस्क के बारे में बताना भी बहुत जरूरी हो जाता है तो एक इसमें मैनुल दगा हुआ है एंजल इंडिया का जो की पता ही होता है सबकुछ क्या-क्या है अब इसमें कोई फाइल है नहीं इसके और टो फीटेड पूल रहे है इसमें कुछ अनों ने अपने द्वारा ही कुछ इपफाइल जहें डाली हुई है और एक इसमें है ओके ये इसमें ना इप इबुक्स फोल्डर में इंडियन लैंग्वेज़स फाइल्स फोल्डर है इसमें हर ने वेंग्वेज की एक ना एक किताब दी हुए है छोटी-छोटी आप देख लें किसमें किस तरह से पढ़ा जा सकता है जितने भी 16 लैंग्वेज दी हुए है इसमें तो उन सब की एक एक फाइल दी हुए है कुछ पीडियाफ दी हुए है और पीडियाफ का तो आपको पता ही इंग्लिश वाली पीडियाफ तो हमारे डेज़ी पर देख लेश्ट यह तो इतना है की मैंने किताब काउनलोड की थी तो वह इसमें भी शोग होती है कभी-कभी इस किताबें हमारे लग फोल्डर में शोग हो जाते है मैं कुछ किताब हुए है वहीं स्लिट हो करवानी पड़ती है यह हैं हिंदी इंटरनेट रेडियो फोल्डर और इसे मैं लेकर आया था जह है ऑनलाइन जिस्क से डाउनलोड करके उसके अलावा और कुछ मुझे वहां से डाउनलोड करने का लगाने प्लस फाइल फॉर्मेट में है यह सबसे चीज़ यह है कि एंडी टीव इंडिया भी ऑडियो फॉर्मेट में जलता है मैं से प्ले करने की कोशिश्ट अब अब आद करें नूपूर शर्मा के समर्थन में पोस्ट करने वानों को अमरावती में ठंकिया मिली कईयों ने डर कर एंडी टीवी इंडिया को हमने जो चलाया यहां पर आडियो फॉर्मेट पी यह बहुत बड़िया चीज़ है इसमें कुछ इंग्लिश रेडियो है और वह भी इसी तरीके से प्ले होते हैं बट कभी-कभी क्या होते हैं कि वाइफाय किनेक्ट होने के बावजूद भी यह प्ले नहीं होते पर कभी-कभी हो भी जाते हैं तो यह सारी चीज़े हैं मिजिक फोल्डर में इन्होंने कुछ गाने डाल के दिया है हमी जिससे आफ यह सुनिश्चत कर सकें इसका मीडिया प्लेयाप किस तरह का है तो यह मैं अलावारियां को प्ले करके दिखा हूं अब को जस्ट वन सेकिंद थोड़ा इसे अप अंदाजा लगाएं कि यह किस तरह का साउंड क्वालिटी है इसकी बहुत ज्यादा नहीं कर सकते क्योंकि कई बार कॉपिराइट इशो भी होते हैं तो यूट्यूब ऐसा क कर देता है मेरा सबसे फेवरेट फोल्डर पॉड्कास्ट फोल्डर इसमें बहुत अच्छे पॉड्कास्ट है और आज तक का फोल्डर भी इसमें है यह दिखिए आज तक हिंदी बोल दिया ना वज नहीं यह चार बजे की फाइब मिनिट की पॉड्कास्ट है मैं इसे प्ले करके दिखाता हूं एक बार ओके करके हम डाउन एरो कर देते हैं तो प्ले हो जाएगी है तो कि कई बार ना हम ओके करके छोड़ दें तो यह प्ले नहीं होती है फिर भी तो यह देखो यह हो गया ना प्ले चीज फ्ले टेंगे अगरा करना हो तो हम भाई ओके बटन को फोल्ड करेंगे तो वह वाकी बुक्स की तरह यह डाउन अरो जाएगा तो यह इसमें पॉड्कास्ट फोल्डर है जो कि आपको मैंने दिखा दिया प्ले करके भी और बाकी कुछ किताबे हैं मेरी स्टी कार्ड में मैं थोड़ा थोड़ा जस्त उसको बताना चाहूंगा तो हम स्टी कार्ड में देखेंगे इसमें जो चीजें उससे अपको थोड़ा और समझ आएगा तो यह डेजी बुक है जो कि परत्यों गिता दर्पन है आप अपनिंग फाइल प्लीज वेड ओडियो फाइल है तो हम इन्फो बटन दबा कर जहें इसको थोड़ा इसकी इन्फोमेशन ले लेते हैं तो इसने सारी जानकारी दी यह हम 100 पेज पे हैं और इसमें टोटल 100 90 पेजस हैं तो अब हम इपने मन पसंद पेज पर जाने के लिए जो है इसी में गोटू बटन का प्रयोग करेंगे अब हम पेजसे नंबर पचास पर जाएंगे तो यह जो हम डिजिटल डायल पैड है इसका उसे हम 50 प्रेस कर दिया हैं प्रिश्ट्र संख्या पचास पास यह जो नील भी पेज बोलता है और खर वो जो वाच्ची का उसने तो पेज बोलाई है तो यह हमने एक आडियो बुक चला के दिखा यह आपको अब हम एपप फाइल भी चला के दिखा जेते हैं अब यह इप फाइल चलेगी मजह थोड़ा फास्ट सुनना पसंद है इटेक्स्ट इसलिए मैंने थोड़ा स्पीड फाइब की हुई है तो इसे में भी जो है इन्फो बटन से पेज बगर के बारे में जा सकते हैं और गोटू से जो है डिजिटल डाइल पैड में जो है अंक दर्श करके मंचाहे पेज पेज पर जा सकते हैं पर इसमें कुछ और चीज़े भी दिखा देता हूं स्पीड नॉर्मल हो गई है अब थोड़ा धीमे हो जाए गई है सेवड सेवड गो बैक मद्यकाली नयुक में प्रसेद सिल्क रोड असल्क रोड दक्षण पस्ची मीटर एशिया से ही होकर गुजरता तो यह फिर से यह इसमें नील का आवाज में पढ़के सुनाया इसमें तो थोड़ा सा मुझे ऐसा लगाए कि एबुक चलने में समय और इसमें हम आपके एड नावन अरो से यह जो चीजै कर सकते हैं तो यह सारी चीज़े हstars 5 पर कर देगे तो राइट लेफ्ट अरो से। तो अब मैं इसमें छोटे चोटे और दो तीन फीचर्स के वारे में बता दूँ चेंज टाइम रिपोर्टर ये जो भाषा बदलते हैं हम उसके जस्ट नीचे हैं मेन्यों में वान आवर हाफ आवर तो ये जो है राइट एंड लेट एरो से हो जाता है चेंज आइडल शट्डाउन से ये भी राइट आइड एरो साही होजाएंगा के कर देख लेते हैं ये भी ऐसा राइट आइड एरो से होजाता है के करने के बाद बस ुचे बाराद्ट एद्म इसमें बता देता है कि इसमें जो है सिस्टेम लेटर्स्ट अपडेट के बारे में कहते हैं कि जब भी अपडेट आगी तो यहीं आएगी तब हम इसमें सिस्टेम अपडेट करके दिखते हैं तो यह थी सिस्टम अपडेट जो कि मैंने आपको बताई तो आशा कि इस टेजी प्लेयर के वेरे में आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी और मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ धन्यवाद